यह एक कमपनी का मैंने चार्ट लगा रखा है जिसके रिटर्ण का मैं पूट पाल वो आपको दिखाना चाहरा हूँ यह देखिए एक अपरील 2005 को इसकी प्राइस हुआ करती थी 8 रुपया 77 पैसा चलिए दोस्तों हम लोगो नोट कर लेते हैं ठीक है 8 रुपया 77 पैसा ठीक ह यानि कि प्राइस को अगर हम देखे अगर हिस्टोरिकल प्राइस को तो ऐसा देखने से लगा रहा है कि उस टाइम पर यह भी माईकुरो कैपी होगा यह पी नी यह श्टॉक हम लोग इसको बोलते हूँगे ठीक है और वहां से प्राइस अपना भागना शुरू किया 2015 से 2015 स अपने आपको consolidated करते रहा फिर इसके अंदर दीर दीर आग लगती गई आग लगती गई इतनी ज्यादा आग लगी इतनी ज्यादा आग लगी इतनी ज्यादा आग लगी कि इसने एक टाइम पर 27-27 रोपया का आकडा को टच किया वहां से फिर इसके अंदर correction देखने को मिला और at present अपने 2000 के नीचे के लेबल को भी टच कर रहा है तो हम अगर all time high को ना अगर देखें अगर current price पर जो की current price पर अगर हम calculate करें तो माल लिजे current price है 19 रुपईया तो 19 रुपईया को हम divide कर देते हैं 8 रुपईया 77 रुपईया से अब बताईए कि 2005 से 2023 से start हो यानि कि 18 साल मान लिजे ठी 18 साल में कितना percent return दिया आपको कितना percent return दिया आपको आप जरा calculate कीजिए divide करके कितना गुणा कर दिया आपके पैसे को यानि कि अगर जिस बंदे ने 1000 रुपईया भी लगा दिया रहता 1000 रुपईया कितना उसको share मिला रहा था 100 share के मान लिजे 100 है मुटा मुटी 100 share ता 100 share का दाम कितना हो रहा था आज की current price के हिसाब से दोस्तों मैं ये एक ऐसी company के बात कर रहा हूँ जो specialty chemical company हो में return देने में सबका बाप है दोस्तों और अपना मुन समझिये कि जिस field में काम कर रहा है जिस specialty chemical field में काम कर रहा है इसके product में 75% का इसका hold है market share का 75% अके लिए यही company परफाइट कर रहा है दोस्तों देख रहे हैं कि आप बहतनी तरीका का return इसने दिया है यहां दोस्तों मैं speciality chemical की company दीपक नाइट राइट की बात कर रहा हूँ जिसका 24 तारीक का closing price था 1850 रुपई ठीक है market capitalization 25706 रुपई के यानि बोल सकते एक तरह का meet cap company है 52 week high इसने बनाया था 2580 का और 52 week low बनाया है 1681 का यानि कि अपने 52 week low से सिर्फ 200 रुपई दूर है dividend yield भी 0.37% है इसका face value 2 का है industry का P25 का है stock का P28 का है यानि कि अपने industry PE के आसपास ही है book value 291 रुपईया का है तो बहतरिन parameter stock selection करने का ROCE जो है 44.5% है इसका और ROE जो है इसका 37.4 है debt to equity 0.07 करोड है compare to market capitalization समझे कि अल्मोस्ट 0 है earning per share इनका 67.4 है 5 years का profit जो है गुरू इनका 87% है और sales गुरू है 37.1 पर मोटर का holding 45.7% है दोस्तों ये देखिए deepak nitrite has more than 75% market share in sodium nitrite sodium nitrite sodium nitrite sodium nitro tolerance in India ये specialty chemical का business करती है दोस्तों और मैं इसके official website पर लेके आए हूँ जहाँ पर ये deepak nitrite का है ठीक है product के अगर range में जाएंगे तो इतनी ज़्यादा इसका दो तरह का है कि क्या ये बेचते हैं और क्या खरीदते हैं ठीक है तो अगर माल लिए है कि क्या बेचते भी है तो इतने तरह का इनका product का catalog है ये देख रहे हैं आप chemical नाम है पढ़ने में भी दिक्कत वाली चीज है है हम लोग मेरे लिए especially तो इतना है मैं तो बस return का portfolio और company का constant profit देखके company का decide करता हूँ क्योंकि chemical best company है मेरे को इसका नाम नहीं है इसलिए बोला जाता है कि इंडिया में अगर इंवेस्टरों को सबसे जादा अगर किसी ने profit कमा कर दिया है तो उसमें chemical company का सबसे जाड़ा बड़ा हात है आप यहाँ पर मैं profit और loss का एक बार आपको statement दिखाना हूँ थी कि कि किस तरह से constant year wise इसने अपने profit को grow किया है दोस्तों कोई ऐसा year नहीं देखेंगे जो previous year से उसका कम profit आया जैसे March 2015 को देखें सिर्फ 30 cents क्रोण का net profit था, March 2016 में 63 हो गया, March 2017 में 96 हो गया, March 2018 में 79, ये एक period ऐसा है जो डाउन थ्राजा गया मार्च 2019 में 174 करोड और मार्च 2020 में तु क्या 174 करोड से सीधा 600 कि गारे करोड मार्च 2021 में 776 करोड मार्च 2022 में 1066 करोड और पिछले 3 क्वार्टर का मिलकर 919 करोड उसी तरह आपरेटिंग प्रोफिट भी देख लेंगे दोस्तों मार्च 2020 में 1035 करोड मार्च 2021 में 1222 करोड मार्च 2022 में 167 करोड और अभी 3 क्वार्टर का मिलकर 1389 करोड देख रहा है आपकी स्तरह का 20 प्रोफिट करोड और यहाँ पर अपर देखेंगे कंपाउंड प्रोफिट गारेँगे 87 सेवेन परसेंट है 3 years का देखेंग 82 परसेंट है दूस्तों sales grow भी 38 परसेंट है 5 years का 3 years का 36 परसेंट है क्या जबरदस्त compounder रहा है consistently आपके पैसे को compound करके दिया consistently इसे तरह की कंपनियां speciality chemical sector की जितने भी कमपनी यां है जितने भी आप नाम जानते बहुत सारा आप पोर्ट्फोलियों में होगा सब के सब बहतरीन कमपाउंडर रहे सा आने वाले वक्त में भी सुपरेश्टार ही रहेगा सब यह देखे दीपक नाइटराइट का मैंने विकली टाइम फ्रेम लगा के रखा हुआ है यही 684 का प्राइस है जो की जुलाई के महीने 2022 में लगाया है दोस्तों अब मैं जरा इसको पताओं कि देखिए यहाँ पर विकली एक कंसोलीडेशन हुआ है यह वही कंसोलीडेशन है जहां से इसने प्रिवियस टाइम पर बाउंस बैक लिया था अब मैं आपको थोड़ा जोन है जो इसने अपना 52 विक लो लगाया था यानि 1685 का वहां से इसके अंदर एक पुल बैक आया फिर उसके बाद से रिवर्सल आना हुआ और पेरजेंट 1884 के आसपास अपने आपको यह सश्टेंड कर रहा है यह सही बहुत अगर आप आप आल टाइम हाई से देखेंग अच्छे एस्टॉक जो इतने परसंट डिसकाउंट में मिल जाए तो यह सोने पे सुहागा वाली बात होती है दोसको जिस तरह का यह फिल्क बिजनस है जिस तरह का यह मार्केट लीडर है स्पेसालिटी केमिकल में जिस तरह का इसका बजार में होल्ड है पहले भी सुपर स्टार था और आने वाले वक्त में भी मल्टी बेगर रिटन देने की यह पूरी की पूरी इसके अंदर पोटेंसियल है और यह बहतरीन प्राइस जोन है इसमें एड करने का एश्टॉक में अपनी क्वांटिटी बढ़ाते रहने का ठीक है दोस्तों और अगर निव फ्रेस आता है मैं इसमें एड ही करता जाता हूं देखें टी पलस वन में एक एश्टॉक मेरे को दिखाएगा ठीक है इतना गिरावट के बाद जबकि मैं खरदारी कर रहा हूं तो खरदारी करने के साथ पैसे का भी एबरेज हो रहा है बाई प्राइस अभी भी 45.42% के नहीं देख सकता या इस तरह का कोरेक्शन में बेनेफिट नहीं उठा सकता हो क्या सेयर मार्केट में पैसे कमाएगा दोस्तों तो निसंदे होकर बीना डरे इससी टाइम प्राइस पे आप लोग इंट्री लीए खरीद कर 10 साल के लिए छोड़िए 10 साल में देखिए आपक कि पैसे को 50-100 गुना करता हुए एक कमपनी ठीक सकता है दोस्तों दूस्तों इस वीडियो के लाइक कीजिए सब्सक्राइब कीजिए अपने दूस्तों के लाइद सेयर कीजिए